हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपके लिए हिंदी व्याकरण से संबंधित तत्सम और तद्भव शब्द लेके आया हूं। तो हम ये देखेंगे कि हम इनको कैसे पहचानें। सबसे पहले हम इनके बारे में देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तत्सम शब्द। जो शब्द संस्कृत भाषा से ज्यों के त्यों बिना किसी परिवर्तन के हिंदी में ले लिए गए हैं उन्हें तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे पुष्प, नारी, साधु, विद्वान, राजा, पृथ्वी, पुस्तक, बालक इत्यादि। अन्य भाषाओं से संस्कृत में लिए गए शब्द भी तत्सम शब्द माने जाते हैं, जैसे यवन, मार्केट, तांबूल, नीर, असुर, रात्रि इत्यादि। दूसरा है तद्भव शब्द। संस्कृत के जो शब्द प्राकृत, अपभ्रंश या हिंदी आदि से विकृत होकर हिंदी भाषा में आए हैं वे तद्भव शब्द कहलाते हैं। जैसे आग, ऊंट, हाथी, हाथ, मोर, कीड़ा इत्यादि। कहने का तात्पर्य ये है कि तत्सम शब्द वे शब्द हैं जो संस्कृत से लिए गए हैं और तद्भव शब्द वे हैं जो संस्कृत से हमने आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग कर लिया है। तो हम इन्हें पहचानेंगे कैसे? तो पहचानने का केवल एक ही तरीका है कि इन्हें हम आम बोलचाल की भाषा में यदि यूज़ करते हैं तो हम इन्हें तद्भव शब्द कहते हैं, और यदि हम ऐसा और यदि हमें ऐसा लगता है कि हम इन्हें संस्कृत में प्रयोग कर रहे हैं तो हम इन्हें तत्सम शब्द कहेंगे। अब यहाँ पर हमारे पास कुछ ध्यान देने योग्य बातें हैं। जैसे हिंदी में कुछ ऐसे भी शब्द हैं जो होने पर भी तत्सम जैसे दिखाई पड़ते हैं या जान पड़ते हैं, जिस कारण भूलवश हम इन्हें तत्सम मान लेते हैं। जैसे निराशा, यह संस्कृत का शब्द नहीं है, यह निराश में आ जोड़कर बनाया गया है। निराश संस्कृत का शब्द है, अतः यह इस प्रकार निराशा तद्भव शब्द है। और तत्सम शब्द मूलतः दो प्रकार के होते हैं, परंपरागत और निर्मित। परंपरागत शब्द मूल रूप से संस्कृत साहित्य से लिया गया है, जबकि निर्मित शब्द नए विचारों एवं अभिव्यक्ति के माध्यम से समय-समय पर निर्माण हुए हैं। तो आपके सामने कुछ तत्सम और तद्भव शब्द दिए हैं, आशा है आपको पसंद आएंगे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।